हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CTH EDUCATION में। आज हम लोग physics के यूनिट फर्स्ट से टॉप 45 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस किसी न किसी Exam में पूछे गए हैं, तो आने वाले सभी Exam के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। एक एक करके हम लोग सभी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में है, एक डाइन किसके बराबर होता है? तो हम लोग जानते हैं डाइन बल का मात्रक होता है और बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। तो न्यूटन और डाइन में एक रिलेशन होता है, एक न्यूटन बराबर होता है ten to power five dyne के। तो यहाँ से जब डाइन का वैल्यू निकालेंगे, एक डाइन का वैल्यू, तो टेन पावर फाइव जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। और न्यूटन इक्वल होता है K G metre per second square. तो आप देख रहे हैं ऑप्शन में इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D. D is the right answer, ten power minus five K G metre per second square. Next question है, दाब की इकाई क्या है? तो आप फार्मूला से किसी भी क्वांटिटी का जो है ना आप यूनिट आसानी से निकाल सकते हैं। तो हम लोग जानते हैं दाब, दाब का मतलब होता है प्रेशर, प्रेशर का फार्मूला होता है फोर्स डिवाइड बाई एरिया। तो फोर्स क्या होता है न्यूटन, और एरिया का मीटर स्क्वायर, जिसको वर्ग मीटर कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, न्यूटन वर्ग मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो सूर्य के फोटोग्राफी के लिए स्पेक्ट्रोहेलियोग्राफ का प्रयोग किया जाता है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है, थर्म किसका यूनिट है? तो थर्म से बनता है थर्मल, और थर्म जो है ना ऊष्मा का यूनिट है। शक्ति का मात्रा क्या होता है, वाट होता है, दूरी का मात्रक मीटर होता है, तो ये तो होगा नहीं, तो कौन हो जाएगा आपका आंसर बी, ऊष्मा का मात्रक क्या होता है, थर्म होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बहुत ऊंच तापमान को मापने के लिए हम प्रयोग करते हैं। जब बहुत हाई टेम्परेचर हो तो उसको मापने के लिए हम लोग क्या प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ताप वैद्युत उतापमापी। जब हाई टेम्परेचर को मेजर करने के लिए ताप वैद्युत उतापमापी का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक्स किरणों के तरंगदैर्ध्य को मापने के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो एक्स किरणों को के तरंगदैर्ध्य को मापने के लिए ब्रैग स्पेक्ट्रोमापी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, हर्ज क्या मापने की यूनिट है? तो ये क्वेश्चन जो है ना मैक्सिमम टाइम परीक्षा में देखने को मिल जाते हैं, और ये आवृत्ति का यूनिट होता है। तो किसी भी आवृत्ति यानी कि तरंगों की आवृत्ति का यूनिट क्या होता है, हर्ज, जिसको एच जेड से डिनोट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन नहीं है? ये क्वेश्चन में ध्यान देंगे, कौन नहीं है पूछा जा रहा है। तो हम लोग देख रहे थे कौन है, कैलोरी होता है, जूल भी होता है, अर्ग भी होता है। सेंटीग्रेड क्या होगा, सेंटीग्रेड क्या होता है, टेम्परेचर का यूनिट होता है। तो कौन नहीं होगा, तो A, A is the right answer, centigrade नहीं होता है ऊष्मा का यूनिट।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक्सरे की खोज किसने की थी? तो इस एक्सरे की खोज रो एंटीजन ने की थी। प्रकाश वर्ष होता है, प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो वह वर्ष जिसमें सूर्य का प्रकाश अधिकतम रहा हो नहीं होगा। वह वर्ष जिसमें कार्यभार हल्का रहा हो ये भी नहीं होगा। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका सी। डी भी देख लेते हैं हम लोग, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की औसत दूरी नौ, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पार्सेक मात्रक है। देखिए हम लोग प्रकाश वर्ष और पार्सेक में जो है रिलेशन भी देखते हैं, उसका फॉर्मूला भी एक साथ में रिलेशन है। तो रिलेशन तभी हो सकता है जब क्वांटिटी सेम हो। तो पार्सेक क्या होता है आपका दूरी का मात्रक होता है और प्रकाश भी, प्रकाश वर्ष भी दूरी का मात्रक होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, रक्तदाब नापने के यंत्र का नाम है। रक्तदाब किस यंत्र से मापा जाता है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, तो इसे ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, एस्फिग्मोमैनोमीटर से रक्त का दबाव मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? तो आप ध्यान में रखेंगे कि एक फीट इक्वल टू होता है thirty point four eight centimetre. देखिए एक फीट में thirty point four eight centimetre होता है, तो इसमें छः फीट का आ जाता है, छः फीट से मल्टीप्लाई आप कर देंगे थर्टी पॉइंट फोर एट में, तो लगभग में आपका आ जाएगा one eight two point eight eight, इतना क्या हो जाएगा आपका सेंटीमीटर। इसको जब राउंडिंग करेंगे तो वन एट थ्री के बराबर हो जाएगा, और यहाँ पे सेंटीमीटर, और एक सेंटीमीटर इक्वल टू होता है ten to power seven nanometre, या एक मीटर कह सकते हैं, एक metre equal to ten to power nine nanometre. तो आप यहाँ पे देखिए सेंटीमीटर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा into ten to power seven nanometre. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा one eighty three into ten power seven, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शक्ति का मात्रक। शक्ति का मात्रक जानते हैं क्या होता है, वाट होता है। बल का मात्रक न्यूटन होता है, कार्य का मात्रक जूल होता है। तो ये जो है ना आसान क्वेश्चन है जो प्रीवियस किसी ना किसी Exam में पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? तो हम लोग जानते हैं कि दूध में लैक्टो लैक्टिक एसिड पाया जाता है, तो लैक्टिक से ही बना है क्या, लैक्टोमीटर। तो दूध के घनत्व को किस समय मेजर किया जाता है, लैक्टोमीटर से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। क्वेश्चन नंबर एटीन है, प्रकाश वर्ष है। अभी हम लोग देखिए दूरी का मात्रक है। नेक्स्ट आपको सूची वन को सूची टू से मैच करवाना है। तो इसमें देखिए ए I S में क्वेश्चन पूछा गया है दो हज़ार छः में यू पी एस सी में।
ऊंच वेग, ऊंच वेग का मात्रक कौन सा है, तरंग दैर्घ्य का कौन है, दाब का कौन है, ऊर्जा का कौन है। तो सबसे पहले आप ये काम करेंगे कि जो आपको कंठस्थ आता है उसे आप मैचिंग कर लेंगे। हम लोग जानते हैं कि ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, जूल, दाब का क्या होता है, पास्कल, और तरंग दैर्घ्य का एंगस्ट्रम होता है, और ऊंच वेग का क्या हो जाएगा आपका मैक होता आता है। तो ये जो है ना, ये सीधा सीधा मैचिंग हो रहा है, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर। तो आप देखेंगे ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो ये तो आसान क्वेश्चन है, सेवन फोर फोर सिक्स, सात सौ छियालीस वाट होता है। जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित हैं जैसे पास्कल संबंधित है। देखिए जूल क्या है, ऊर्जा का यूनिट है, ऊर्जा का यूनिट क्या है, जूल है। तो पास्कल किसका यूनिट है, तो दबाव का, दबाव का यूनिट क्या हो जाएगा आपका पास्कल। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, B. Next twenty twenty two number question है, इसमें भी आपको मैचिंग करवाना है कि निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था सुमेलित नहीं है, तो डेसिबल, डेसिबल ध्वनि का की प्रबलता की इकाई है, ये सही है। अश्वशक्ति शक्ति इकाई है, ये भी सही है। समुद्री मील नौ संचालन में दूरी की इकाई है, ये भी सही है। यहाँ पे देखिए सेल्सियस ऊष्मा का यूनिट नहीं होता है, क्योंकि सेल्सियस टेम्परेचर का यूनिट होता है, ऊष्मा का यूनिट नहीं होता है। तो यहाँ पे कौन सुमेलित नहीं है, तो डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में कहा जा रहा है कि एक पिकोग्राम बराबर होता है, एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है? तो देखिए एक पिकोग्राम दस के पावर माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, पास्कल इकाई है, तो पास्कल किसका इकाई है, तो दाब की इकाई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। वायुमंडलीय दबाव की इकाई क्या है, यहाँ क्वेश्चन किया जा रहा है वायुमंडलीय दबाव की इकाई क्या होता है, तो वायुमंडलीय दबाव की इकाई क्या होता है, बार होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन पूछा गया है यूपीपीसीएस में। एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है, तो एक बैरल जो है ना आपको वन फाइव नाइन, एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। लंबाई का न्यूनतम इकाई है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में कह रहा है कि लंबाई का सबसे न्यूनतम क्या है इकाई, तो देखिए ये सब जो है ना लंबाई का ही इकाई है, लेकिन कहा जा रहा है न्यूनतम कौन है, तो माइक्रोन आप देखेंगे टेन टू पावर माइनस सिक्स होता है, nanometre ten to power minus nine होता है, angstrom ten to power minus ten होता है, और फर्मीमीटर टेन टू पावर माइनस फिफ्टीन होता है। तो आप देख लीजिए फिफ्टीन है यहाँ पे, तो सबसे छोटा कौन हो जाएगा आपका फर्मीमीटर, फर्मीमीटर का ही न्यू नेम फेमटोमीटर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, पायर हेलियोमीटर, पायर हेलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे नापने के लिए प्रयोग किया जाता है? पायर हेलियोमीटर का किसको मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखेंगे, सन स्पॉट को नो, सोलर रेडिएशन को यस, सोलर रेडिएशन को मेजरमेंट करने के लिए पायर हेलियोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 नंबर, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, गैसों के बीच दबाव को, गैसों के दबाव को मेजर करने के लिए मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty में भी आपको मैचिंग करवाना है, सुमेलित करना है। तो देखिए यहाँ पे आमीटर है, तो आमीटर का जो है ना आपका यहाँ पे आप ऑप्शन देखते जाएंगे, आमीटर का क्या होता है, किसका होता है, तो धारा का होता है आमीटर। तो आप ए का थ्री देख लेंगे, आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा बी। ए का थ्री, बी का क्या हो जाएगा फोर। हाइग्रोमीटर सापेक्ष आर्द्रता को मेजर करता है। सी आपका स्प्रिंग तुला है, भार को मेजर करेगा, और बैरोमीटर दबाव को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, निम्न तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? देखिए अभी हम लोग देखें कि उताप मापी से जो है ना हम लोग उच्च तापमान को मेजर करते हैं, और यहाँ पे कह रहा है कि निम्न तापमान, सबसे कम तापमान अगर आपको मेजर करना है तो किसका प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, एल्कोहल थर्मामीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू, क्यूसेक में क्या मापा जाता है? क्यूसेक में आप क्या मापते हैं? तो जल की शुद्धता को तो नहीं, जल की गहराई नहीं, जल के बहाव को मेजर किया जाता है, जल की मात्रा को नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, जल के बहाव को क्यूसेक में मेजर किया जाता है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है। डॉबसन इकाई का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो पृथ्वी की मोटाई मापने में नहीं, हीरे की मोटाई मापने में नहीं, ओजोन परत की मोटाई मापने में। Yes, right answer is C, ozone परत की मोटाई को मापने के लिए डॉबसन का प्रयोग किया जाता है। या आप कैसा कर सकते हैं कि ओजोन परत का जो मेजरमेंट कहता है उसका मात्रक क्या होता है, तो डॉबसन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? अगर कोई वस्तु महासागर में डूब गई है जिसकी गहराई महासागर है तो बहुत ज़्यादा गहराई होगा, तो वहाँ पर जो है ना उस वस्तु की स्थिति की जानकारी लेने के लिए कौन से यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सोनार का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। और सोनार का जो है ना आपका फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये जो है ना पराश्रव्य तरंगों के उपयोग करके समुद्र के भीतर किसी भी वस्तु वस्तु की स्थिति ज्ञात करने में सहायक उपकरण है। तो ये हो गया आपका सोनार, आप ध्यान में रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र है। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन है? तो ऑडियोमीटर। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, उच्च ताप का मेजरमेंट करना हो तो पायरोमीटर का यूज आप कर सकते हैं। देखिए कितना बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, एनीमोमीटर में, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? देखिए एनीमोमीटर से किसका मापन किया जाता है? तो पवन के वेग, जो पवन का वेग होता है तो उसके वेग का मेजरमेंट करने के लिए एनीमोमीटर का एक प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका सुमेलित करना है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे एक तरफ में भौतिक राशियाँ दी गई हैं और एक तरफ में इकाई है। तो त्वरण का जो मात्रक होता है हम लोग जानते हैं, त्वरण होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ए का आपका हो जाएगा फोर। तो आप देखेंगे डी आंसर डायरेक्टली मिल जा रहा है, कितना आसान क्वेश्चन दिया जा रहा है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए बल, बल का आपका क्या हो जाएगा, न्यूटन हो जाएगा। कार्य क्या हो जाएगा, कार्य का जूल हो जाएगा और आवेग का न्यूटन सेकेंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्नलिखित एस आई यूनिटों में कौन सी सही सुमेलित नहीं है? देखिए कौन सुमेलित नहीं है इसको देखना है। तो कार्य का मात्रक जूल होता है, ये सुमेलित है। बल का न्यूटन होता है, ये भी सुमेलित है। द्रव्यमान का किलोग्राम होता है, ये भी सुमेलित है। और यहाँ पे दाब का जो है ना ये सुमेलित नहीं है। दाब का जो है ना इकाई डाइन होता है, डाइन फोर्स का यूनिट होता है, यानी कि बल का मात्रक होता है, डायनोविस सीजस मात्रक होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, डी, डी सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी को भी सुमेलित करना है। आप यहाँ पे देखिए एक तरफ जो है ना आपको इकाई दिया हुआ है, एक तरफ चालन दिया है, प्राचल दिया है। वाट, वाट का प्रयोग आप कहाँ करते हैं? तो इसका जो है ना शक्ति का मेजरमेंट करने में आप आ, करते हैं वाट का। देखिए ए का जो है ना फोर है, देखिए कितना आसानी से मिल जा रहा है क्वेश्चन ए का फोर। अब बी का हो जाएगा थ्री। देखिए यहाँ पे नॉट, नॉट समुद्री जहाज़ की गति मेजर करने में, नॉटिकल मील नौ संचालन का मेजरमेंट में, और कैलोरी कितना होता है उष्मा का मात्रक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है और यहाँ भी आपको सुमेलित ही करना है। तो सुमेलित करने में हम लोग कैसे करेंगे, सबसे पहला आपका हो जाएगा जूल। जूल किसका मात्रक होता है? तो जूल कार्य का मात्रक होता है, यानी कि ए का क्या हो जाएगा आपका थ्री हो गया। तो ए का थ्री इसका आपका राइट आंसर ए मिल गया, ए का थ्री। और किसी में ए का थ्री है नहीं है, ए का थ्री हो गया और बी का वन हो जाएगा, सी का टू और डी का फोर और ई का फाइव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, A, A is the right answer.
क्वेश्चन नंबर 42 है, यहाँ भी आपको ये चेक करना है कि कौन सुमेलित नहीं है। देखिए नॉट, नॉट कह रहा है कि जहाज के चालन की माप, ये सुमेलित है। नॉटिकल मील नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई है, ये भी सही है। एंगस्ट्रम प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई है, ये भी सही है। अब यहाँ पर कह रहा प्रकाश वर्ष समय का मापन, नो प्रकाश वर्ष दूरी से संबंधित है और ये दूरी का मात्रक होता है और समय का मात्रक नहीं होता है, तो कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर 43 है, इसमें भी आपको सुमेलित करना है सूची वन को सूची टू से। देखिए यहाँ पे दिया हुआ सबसे पहला एनीमोमीटर, एनीमोमीटर क्या है? क्वेश्चन नंबर 43 है। तो एनीमोमीटर में आपको जो है ना ये मैचिंग करवाना कि ये किसको मेजरमेंट करता है। तो ये देखिए एनीमोमीटर ये का क्या हो जाएगा आपको वायु का वेग। अभी हम लोग देखें पीछे कि वायु के वेग को मेजरमेंट करने के लिए एनीमोमीटर का यूज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे है सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ से हम लोग भूकंप का मेजरमेंट करते हैं। उसको देखिए बैरोग्राफ, बैरोमीटर से बना क्या बैरोग्राफ, वायुमंडलीय दबाव के लिए, और हाइग्रोमीटर आर्द्रता को मापता है। तो इसे आप मैचिंग करवाएंगे तो देखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, फोर्टी फोर क्वेश्चन में आपको मिलेगा कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। यहाँ भी चेक करना है कौन सुमेलित नहीं है। मैनोमीटर, मैनोमीटर का आपको देखेंगे कि मैनोमीटर दबाव से संबंधित है, सही है। कार्बोरेटर आंतरिक दहन इंजन से, ये भी सही है। कार्डियोग्राम हृदय की गति को मेजरमेंट करता है। सीस्मोमीटर कह रहा है कि पृष्ठ तनाव के वक्रता, गलत आंसर है यहाँ पे, सीस्मोमीटर से पृष्ठ तनाव की वक्रता को मेजर नहीं किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी सुमेलित नहीं है। और लास्ट क्वेश्चन आपका है, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? तो झूठ का पता लगाने के लिए नार्को टेस्ट कहता है और उस यंत्र का नाम होता है पॉलीग्राफ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। तो ये हम लोग टॉप 45 क्वेश्चन को देखें जो प्रीवियस किसी ना किसी Exam में पूछे गए हैं। यदि आप इतना जिस इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आप देखें कि सुमेलित नहीं है और सुमेलित करने के लिए दिया गया है, अगर ये सारे कॉन्सेप्ट आपके पास हैं तो किसी भी Exam में अगर physics के यूनिट फर्स्ट से अगर क्वेश्चन आता है तो आप नहीं छोड़ेंगे और आसानी से बना करके आएंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए।